और गाइस कैसे हैं आप सब? तो आप सभी का ग्रेजुएशन एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है, बहुत ही जल्द स्टार्ट होगा। और आपके लिए एक न्यूज़ है, आपके यदि आप ओ लेवल कर रहे हैं या ट्रिपल सी कर रहे हैं तो उन सभी का वीडियो भी हमारे चैनल पर उपलब्ध है, उनको भी जाकर देखिए। ओ लेवल का भी एग्ज़ाम जनवरी में स्टार्ट होगा या स्टार्ट होने वाला है। तो इस वीडियो में हम आपको, जैसा कि सभी वीडियो में हमने बताया है, इस वीडियो में बीए प्रथम वर्ष प्रथम सेमेस्टर Political science यानी राजनीतिक विज्ञान, जो छात्र छात्राएँ बीए प्रथम वर्ष प्रथम सेमेस्टर में हैं, जिन्होंने राजनीतिक विज्ञान लिया है, उनके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इम्पॉर्टेंट, सारे क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। सारे क्वेश्चन आपको लगभग इम्पॉर्टेंट दिख रहे हैं, यहाँ से सारे क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो लगभग हमने तीन वीडियो प्रोवाइड कराया है, जाकर देखिए उन सभी वीडियो को, ठीक है, उन सभी वीडियो को जाकर देखिए। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन शुरू करने से पहले बता दें, मेरा नाम है अमन प्रजापति। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है, संविधान सभा का निर्माण किसके अंतर्गत हुआ? संविधान जो सभा है उसका निर्माण किसके अंतर्गत हुआ? और दूसरा प्रश्न है, संविधान सभा का पहला सत्र कब और किसकी अध्यक्षता में प्रारंभ हुआ? संविधान सभा का जो पहला सत्र है यानी पहला पीरियड है, वह किसकी अध्यक्षता यानी किसकी बैठक में प्रारंभ हुआ? यहाँ पर यह दूसरा प्रश्न हुआ। तीसरा प्रश्न यहाँ पर आपको दिख रहा है, तीसरा प्रश्न है, मौलिक अधिकारों या मौलिक अधिकार से आप क्या समझते हैं या मौलिक अधिकारों से आप क्या समझते हैं? यह हमारा चौथा प्रश्न है। और तीसरा प्रश्न दिया गया है, भारतीय संविधान सभा की प्रस्तावना लिखिए। जो भारत का संविधान है उसका पूरा प्रस्तावना लिखना है। इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको पचास शब्दों में देना है। कितने? फिफ्टी वर्ड में देना है। और इन सभी प्रश्नों का जो नंबर है वह दो नंबर का रहेगा, दो से तीन नंबर तक एक प्रश्न का नंबर रहेगा। और पांचवा प्रश्न दिया है, भारतीय संविधानों में, भारतीय संविधानों में मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है? भारतीय संविधानों में मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर हम आपको बता दें, भारतीय संविधानों में मौलिक अधिकारों की संख्या छः है। बस आपको इतना लिखना है। कितनी है? छः है। कौन कौन से हैं ये भी लिख देंगे तो बेटर होगा, अगर जानते हैं तो लिख दीजिए, बेटर होगा।
और छठवां प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके नागरिकता से है, यानी आप किस देश के नागरिक हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आ भी सकता है आपके एग्जाम में। तो प्रश्न क्या पूछ रहा है हमारा, नागरिकता किसे कहते हैं या नागरिकता से आप क्या समझते हैं। सातवां प्रश्न दिया गया है, नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत या 1955 के अधीन किस यानी कितने प्रकार की नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। क्या पूछ रहा है, उन नागरिकता अधिनियम 1955 के अधीन कितने प्रकार से नागरिकता प्राप्त की जाती है। यह हमारा सातवां प्रश्न हुआ। दिए तो इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं, सात प्रश्न दिए हैं, लेकिन केवल करना है हमें पाँच प्रश्न। क्या पाँच प्रश्न? और आपका पेपर जो रहता है पचहत्तर नंबर का रहता है, एन ई पी 2020 के आधार पर। अब कुछ यानी कि एन ई पी 2020 अब अब नया एजुकेशन चालू होगा। एन ई पी 2023 को आज जाकर देखिए, हम टेलीग्राम में आपको शेयर किए हैं, जो भी इंफॉर्मेशन होती है हम आपको टेलीग्राम में शेयर करते हैं। टेलीग्राम चैनल से यानी telegram group से जुड़िए हमारे। चलिए अब हम लघु उत्तरीय प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ पर लघु उत्तरीय प्रश्न में हमारा पहला प्रश्न दिया गया है, भारतीय संविधानों में वर्णित मौलिक अधिकारों की विवेचना कीजिए। ऊपर भी था क्या, भारतीय संविधान या मौलिक अधिकार से आप क्या समझते हैं, या भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है। ये दो प्रश्न थे, यहाँ पर भी दिया गया है। भारतीय संविधानों में वर्णित यानी लिखित मौलिक अधिकारों की विवेचना कीजिए, यानी भारतीय संविधान में कौन-कौन से मौलिक अधिकार दिए गए हैं उनकी हमें विवेचना करना है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में वर्णित संवैधानिक उपचारों का अधिकार क्या है। जो संवैधानिक उपचार हैं या विचार हैं उनका क्या अधिकार है, यानी किस लिए है। ठीक है, यह दूसरा प्रश्न है। तीसरा प्रश्न है, राष्ट्रपति की वास्तविक स्थिति को स्पष्ट कीजिए। राष्ट्रपति का जो वास्तविक स्थिति है उसको स्पष्ट करना है यानी बताना है। चौथा प्रश्न है, विधानसभा और विधान परिषद में संबंध बताएँ। एक तरफ विधानसभा लिख लीजिएगा, यहाँ पर विधान सॉरी हाँ एक तरफ विधान सभा लिख लीजिएगा, एक तरफ विधान परिषद लिख लीजिएगा, और दोनों में क्या अंतर है या क्या संबंध है आप बता सकते हैं। पांच इधर लिखिए, पांच इधर लिखिए, हो गया अंतर। और इन प्रश्नों का उत्तर आपको 200 शब्दों में लिखना है। ठीक है, अंतर वाला बताएंगे वो भी बेटर रहेगा, और आप हेडिंग बनाकर लिखेंगे छोटे-छोटे लाइन में वो भी बेटर रहेगा। तो 200 शब्दों में लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर देना है।
तो आप सब कहाँ कहाँ से हमारा वीडियो देख रहे हैं एक बार कमेंट बॉक्स में बताइए, और किस कॉलेज से हैं। लगभग यह सभी कॉलेजों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप सभी का जो Political Science का पेपर होगा बी ए प्रथम वर्ष प्रथम सेमेस्टर, तो पेपर का नाम क्या होगा आपके, तो सभी के एडमिट कार्ड में यानी लगभग सभी के एडमिट कार्ड में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं भारत का संविधान यानी कि Indian national movement and construction of constitution of India लिखा होगा। क्या लिखा होगा? इंडियन, इंडियन ठीक है, नेशनल मूवमेंट एंड क्या एंड ये वाला एंड रहता है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लिखा होगा। ठीक है, क्या लिखा होगा? Indian national movement constitution of India यानी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन एवं भारत का संविधान, इतना लिखा होगा आपके एडमिट कार्ड में। तो यानी कि आपके लिए महत्वपूर्ण है जी, यानी कि जितने भी ग्रेजुएशन कॉलेज हैं, एफिलिएटेड कॉलेज हैं, सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो हम कहाँ थे? हाँ, चौथा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है, दीवानी न्यायालय पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। क्या है? दीवानी न्यायालय पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। और छठवां प्रश्न है, केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व के प्रमुख साधनों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। राजस्व यानी कि कर से रिलेटेड होता है राजस्व कर। आगे बढ़ते हैं, सातवां प्रश्न है, भारत में निर्वाचन आयोग की रचना कीजिए। भारत में निर्वाचन आयोग क्या होता है, इसकी विवेचना या रचना करना है या व्याख्या भी कर सकते हैं। आठवां प्रश्न है हमारा, उच्चतम न्यायालय भारतीय संविधान का संरक्षक यानी रक्षक है, व्याख्या करना है। जो हमारा उच्चतम न्यायालय है वह क्या है? जो हमारा उच्चतम न्यायालय है यहाँ पर दिया गया है वह क्या है? भारतीय संविधान का संरक्षक है, इसकी व्याख्या करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे हमारा प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो लाला एक बार चैनल को शेयर कर दीजिए। एग्जाम आ गया है लेकिन आपको झुकना नहीं है, झुकाना है। पुष्पा पुष्पराज झुकेगा नहीं। तो यहाँ पर ठीक है, एग्ज़ाम में आपको झुकना नहीं है। एग्ज़ाम आपको सारे प्रश्न करने हैं, चाहे आता हो या ना आता हो, जो भी आप पढ़े हैं शुरू से लेकर लास्ट तक खेलते कूदते हुए सभी को याद करते हुए लिखना है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। दीर्घ प्रश्न में हमारा दिया गया है, भारतीय संघ में केंद्र व राज्यों के संबंधों का विश्लेषण कीजिए। और भारतीय संघ में केंद्र व राज्यों के संबंधों का विश्लेषण कीजिए। दूसरा प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय या न्यायपालिका की स्वतंत्रता का वर्णन कीजिए। दूसरा प्रश्न है। तीसरा प्रश्न है, संविधान सभा और विधान परिषद की रचना एवं कार्यों का विवेचना करना है। आपसे अलग अलग भी पूछ सकता है, विधान सभा की रचना एवं कार्यों का विवेचना कीजिए या विधान परिषद की रचना एवं कार्यों का विवेचना कीजिए। तो हमने दोनों प्रश्न यहाँ पर एक ही में कर दिया है। चौथा है, नागरिकता से आपका क्या तात्पर्य है, नागरिकता कैसे प्राप्त होती है और किस प्रकार गायब यानी विलुप्त हो जाती है, इसको स्पष्ट करना है। पांचवा प्रश्न है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व क्यों रखे गए हैं और उनका विवरण दीजिए। मौलिक अधिकारों और उनमें क्या अंतर है, स्पष्ट करना है। यह हमारा पांचवा प्रश्न है। एक एक्स्ट्रा प्रश्न इसमें हमने डाला है और दो तीन एक्स्ट्रा प्रश्न हमने अति लघुत्तरी में डाला है और लघु में भी डाला है। तो केवल आपको इनमें से दीर्घ में से आपको दो तीन प्रश्न ही करने हैं। तो चलिए आपका प्रश्न हुआ समाप्त। और यह मॉडल पेपर नंबर चार है। इसके पहले तीन वीडियो बनाया गया है पॉलिटिकल साइंस बीए प्रथम वर्ष के लिए। यदि आप इन सभी वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हम बार बार कहते हैं आप हमारे telegram group से ज्वाइन हुए। telegram group से आप सभी नहीं ज्वाइन होते हैं और आपको इन्फॉर्मेशन पूरी तरह से नहीं मिल पाती है। ठीक है, जल्द से जल्द ज्वाइन होइए। चलिए आपसे हम अगले वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।